मुरलीगंज के भगत सिंह स्टेडियम में चल रहे टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट के फाइनल मुकाबले में कोरिया पट्टी ने भैरव पट्टी को किया पराजित। आपको बता दें कि स्टूडेंट क्रिकेट क्लब पकलीपार के तत्वाधान में आयोजित सात दिवसीय शहीद कैप्टन आशुतोष यादव स्मृति कप टूर्नामेंट की विजेता कोरियापट्टी टीम बनी। पकीलपार गांव के भगत सिंह खेल मैदान पर आयोजित टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला कोरियापट्टी और भैरवपट्टी टीम के बीच खेला गया, जिसमें टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए कोरियापट्टी टीम के खिलाड़ियों ने निर्धारित ओवर में नौ विकेट खोकर 250 रन बनाए। जवाब में भौरीपट्टी टीम के खिलाड़ियों ने 19 ओवर में 236 रन बनाकर ऑल आउट हो गए। इस प्रकार कोरिया पट्टी ने 14 रनों से विजेता ट्रॉफी अपनी नाम की। टूर्नामेंट में अंपायर जितेंद्र बेसरा और अजय टुड्डू थे। कमेंट्री राहुल कुमार एवं रविकांत ने किया। स्कोरिंग अविनाश कुमार ने किया। मैच समापन के उपरांत घोड़ा रेस का भी आयोजन कराया गया। विभिन्न जगहों से आए दर्जनों घुड़सवारों ने घोड़ा रेस में भाग लिया। मैदानों के चारों ओर दर्शकों की भीड़ देर शाम तक उमड़ी रही। पुरस्कार वितरण समारोह में हरिपुर कला पंचायत की मुखिया डॉक्टर लक्ष्मी कुमारी और समाज सेवी विश्वजीत कुमार पिंटू मुखिया ने जिला परिषद प्रत्याशी कृष्णकांत मंजू ने कोरियापट्टी टीम को विजेता ट्रॉफी प्रदान की। उप विजेता टीम मोरापट्टी को अन्य अतिथियों ने ट्रॉफी प्रदान किया। मैन ऑफ द मैच का खिताब कोरियापट्टी के नीरज यादव को मिला। मौके पर अनिरुद्ध यादव, बीरेंद्र यादव, जय कुमार यादव, रघुनंद यादव, अनमोल यादव, रा-, राहुल कुमार, रविकांत राय, राजेश कुमार, आनंद यादव, विट्टू यादव, शरद यादव, रंजन यादव, मोनू यादव, प्रशांत कुमार, ऋतुराज, संतोष, बादल नेता, गुड्डू, रविंद्र राय, चंदन यादव सहित दर्जनों खेल प्रेमी मौजूद थी। BCN NEWS के लिए मधेपुरा बिहार से बंटी कुमार की रिपोर्ट।